दोस्तों कैसे हैं आप सब, स्वागत है आप सबका फिर से एक न्यू वैकेंसी के साथ। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं डीआरडीओ यानी defence research and development organisation की तरफ से डिप्लोमा और बी टेक वालों के लिए वैकेंसी आई हुई है। यहाँ पर लगभग सभी ब्रांचों के लिए वैकेंसी है। फ्रेशर्स एलिजिबल हैं, आपका कोई भी एग्ज़ाम नहीं होगा, ना तो यहाँ पर कोई आपकी एग्जामिनेशन फीस लगेगी। ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। और क्या बताया गया है इनके ऑफिशियल नोटिस में, उसमें आगे जाने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक और यूट्यूब पर सबसे ज़्यादा जॉब्स अपडेट पाने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, ताकि सिविल इंजीनियरिंग से संबंधित किसी भी लेटेस्ट जॉब का अपडेट आपसे मिस ना हो। और आप प्रीमियम टाइप जॉब्स के लिए हमारे Telegram चैनल और WhatsApp ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप RRB JE, SSC JE या फिर किसी भी State JE exams की तैयारी बिल्कुल बेसिक लेवल से करना चाहते हैं, आप Diploma holders एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हम हैं इनके ऑफिशियल नोटिस पर। नोटिस आपका gas turbine research establishment DRDO ministry of defence की तरफ से 24 फरवरी को जारी किया गया है। यहाँ पर आप एडवर्टीजमेंट नंबर देख सकते हैं। बेसिकली यहाँ पर डिप्लोमा, बी टेक और आईटीआई वालों के लिए अप्रेंटिस के लिए वैकेंसी आई हुई है। जो भी दोस्त हमारे 2020 के बाद के पास आउट हैं, अगर आप इसके लिए इंटरेस्टेड होते हैं, एलिजिबल होते हैं, आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। और वैसे भी आप लाइफ टाइम में सिर्फ एक बार ही अप्रेंटिस कर सकते हैं, वो भी कॉलेज से पास आउट होने के तीन साल के अंदर में। पहली वैकेंसी है यहाँ पर ग्रेजुएट इंजीनियर्स के लिए। अगर आपने बी बी टेक किया है इन ब्रांचों में, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। नेक्स्ट वैकेंसी आपकी रहने वाली है ग्रेजुएट नॉन इंजीनियरिंग पोस्टों के लिए। अगर आपने B com, B S C, B A, B C A या फिर बी बी ए किया है एलिजिबल ब्रांचों में, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। नेक्स्ट वैकेंसी आपकी है डिप्लोमा वालों के लिए। अगर आपने डिप्लोमा किया है इन ब्रांचों में, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। लास्ट वैकेंसी यहाँ पर आईटीआई वालों के लिए है। अगर आपने आईटीआई किया है इन ट्रेड में तो आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। बात करें आपकी वैकेंसी डिटेल के बारे में, यहाँ पर आपकी किस ब्रांच के लिए वैकेंसी रहेगी, टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज आपकी क्या रहने वाली हैं, एज लिमिट आपकी क्या रहेगी और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आपसे यहाँ पर क्या मांगी गई है। सबसे पहली वैकेंसी यहाँ पर रहने वाली है मैकेनिकल प्रोडक्शन और इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन इंजीनियर्स के लिए। टोटल यहाँ पर 30 पोस्टों पर वैकेंसी रहेगी। अगली पोस्ट आपकी रहने वाली है एरोनॉटिकल और एरोस्पेस इंजीनियर्स के लिए, यहाँ पर 15 पोस्टों पर वैकेंसी है। नेक्स्ट वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है electrical and electronic, electronic and communication, electronic and instrumentation और टेलीकॉम इंजीनियर्स के लिए यहाँ पर 10 पोस्टों पर वैकेंसी है। अगली वैकेंसी आपकी रहने वाली है computer science, computer engineers, information science and technology engineers के लिए यहाँ पर 15 पोस्टों पर भर्ती है।
मेटलर्जी और मटेरियल साइंस के लिए यहाँ पर चार पोस्टों पर वैकेंसी है और सिविल इंजीनियर्स के लिए यहाँ पर एक पोस्ट पर वैकेंसी है। तो बी बी टेक में कुल मिलाकर आपकी 75 पोस्टों पर वैकेंसी रहने वाली है। जिन भी दोस्तों ने हमारे बी बी टेक किया है इन ब्रांचों में, अगर आप इसके लिए इंटरेस्टेड होते हैं, एलिजिबल होते हैं, तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। बात करें आपकी एज लिमिट के बारे में, तो इस पोस्ट में अप्लाई करने के लिए मिनिमम एज आपकी 18 साल रखी गई है और मैक्सिमम एज यहाँ पर आप देख सकते हैं, आपको एज पर गवर्नमेंट रूल के हिसाब से एज रिलैक्सेशन मिलने वाला है। एज का कट ऑफ आपका 16 मार्च 2023 के हिसाब से रहेगा। नेक्स्ट पोस्ट है यहाँ पर ग्रेजुएट नॉन इंजीनियरिंग के लिए है। अगर आपने बीएससी किया है केमिस्ट्री, फिजिक्स, मैथ, इलेक्ट्रॉनिक या फिर कंप्यूटर साइंस से, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। या फिर आपने बीए किया है इंग्लिश, हिस्ट्री, फाइनेंस, बैंकिंग से, या फिर आपने बीसीए या बीबीए किया है तो आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। अगली पोस्ट आपकी है डिप्लोमा वालों के लिए। अगर आपने डिप्लोमा किया है mechanical, production, tool and die design में, तो इनके लिए यहाँ पर टोटल 10 पोस्टों पर वैकेंसी है। Electrical and electronic, electronic and communication, electronic and instrumentation engineers के लिए यहाँ पर सात पोस्टों पर वैकेंसी है। कंप्यूटर साइंस इंजीनियर और कंप्यूटर नेटवर्किंग इंजीनियर्स के लिए यहाँ पर तीन पोस्टों पर वैकेंसी है। अगर आपने डिप्लोमा किया है इन ब्रांचों में, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। यहाँ पर भी आपकी मिनिमम एज 18 साल रखी गई है और एज पर गवर्नमेंट रूल के हिसाब से यहाँ पर आपको एज रिलैक्सेशन मिल जाएगा। और नेक्स्ट वैकेंसी है यहाँ पर आईटीआई वालों के लिए। आईटीआई वालों में यहाँ पर machinist, fitter, turner, electrician, welder, sheet metal worker, computer operator और प्रोग्रामिंग असिस्टेंट के लिए वैकेंसी है। टोटल यहाँ पर आईटीआई वालों के लिए 25 पोस्टों पर वैकेंसी है। जिन भी दोस्तों ने हमारे बी बी टेक, डिप्लोमा या फिर आईटीआई किया है एलिजिबल ब्रांचों में, अगर आप इसके लिए इंटरेस्टेड होते हैं, एलिजिबल होते हैं, तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। बात करें आपके अप्लाई प्रोसेस के बारे में, तो अप्लाई प्रोसेस यहाँ पर आपका दो जगह रहने वाला है। सबसे पहले आप लोगों को जाना है एमएचआरडी पोर्टल पर, वहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन कर लेना है। इसके बाद में आपको जाना है डीआरडीओ की ऑफिशियल वेबसाइट पर, वहाँ पर आपको अपना एप्लीकेशन सबमिट करना है। बात करें यहाँ पर कौन-कौन से ईयर के लोग एलिजिबल रहेंगे, तो जो भी दोस्त हमारे यहाँ पर 2020, 21 या फिर 2022 के पास आउट हैं, वो लोग ही यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। अगर आप किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में अप्रेंटिस कर रहे हैं या फिर आपके पास एक साल से ज़्यादा का एक्सपीरियंस है तो आप यहाँ पर एलिजिबल नहीं रहेंगे। बात करें आपके मंथली स्टाइपेंड के बारे में, तो बी बी टेक वालों को मंथली स्टाइपेंड यहाँ पर 9000, डिप्लोमा वालों को 8000 और आईटीआई वालों को मंथली स्टाइपेंड यहाँ पर सात हज़ार रुपये प्रति मंथ मिलने वाला है। बात करें आपके सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में, तो सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ पर आपका बी बी टेक या डिप्लोमा में आपके जो भी फाइनल मार्क आए हैं उसके हिसाब से हो सकता है, या फिर यहाँ पर आपका रिटन टेस्ट रखा जाएगा, या फिर आपका यहाँ पर डायरेक्ट इंटरव्यू रहेगा।
Apply Link आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से जाके अपना फॉर्म ईजिली अप्लाई कर सकते हैं। जब आप अपना फॉर्म अप्लाई करेंगे आपको किन किन डॉक्यूमेंट की ज़रूरत होगी तो ये लिस्ट यहाँ पर मेंशन की गई है, आप चाहे इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। बात करें आपकी इंपॉर्टेंट डेटों के बारे में, फॉर्म ऑनलाइन होने आपके शुरू हो चुके हैं। लास्ट डेट यहाँ पर आपकी 16 मार्च रहेगी और जो लोग भी यहाँ पर शॉर्टलिस्ट होंगे इंटरव्यू या फिर रिटन टेस्ट के लिए, उनकी लिस्ट यहाँ पर 6 अप्रैल को जारी की जाएगी। फाइनल लिस्ट यहाँ पर डीआरडीओ की ऑफिशियल वेबसाइट पर 28 अप्रैल को पब्लिश की जाएगी। तो जो भी दोस्त हमारे इसके लिए इंटरेस्टेड होते हैं, एलिजिबल होते हैं, आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सबका thank you, शुक्रिया। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। सिविल इंजीनियरिंग के सबसे ज़्यादा जॉब्स अपडेट पाने के लिए चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करें।